थार मरुस्थल उनके औजारों ने सदियों पुरानी रेत को हटा दिया जिससे हड़ियों के टुकडे दिखाई देने लगे टुकडे जो अकल्पनिय आकार के एक प्राणी की और इशारा करते थे ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई लाखों सालों से दबा हुआ एक विशाल सांप जा प्राणी का प्रमाण है ये कोई साधारन रेंगने वाला जीव नहीं था ये वासुक इंडिकस था जो दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा सांप था माप ने रेगिस्तान की फुसफुसाहट की पुष्टी की वासुकी इंडिकस 50 फीट से ज्यादा लंबा था उसका लहर प्राणी का प्रमाण था जो कल्पना की सीमाओं को धता बताता था एक ऐसा जीव जिसने मिथक और वास्तविक्ता के बीच की रेखाओं को धुंधला कर दिया वासुकी इंडिकस के विशाल आकार ने इसे पेलेंटोलोजिकल खोज में सबसे आगे लाख़डा किया इसने पिछले रिकॉर्ड धारक शक्तिशाली टाइटनो बुवा को एक महत्वपूर्ण अंतर से पीछे छोड़ दिया ये सिर्फ एक नई प्रजाती नहीं थी ये रेप्टिलियन विशालता के लिए एक नया मान दंड था लेकिन इसके नहितार्थ विशाल आकार से कहीं आगे तक जाते थे वासुकी इंडिकस के अस्तित्व ने वैग्यानिकों को प्री हिस्टॉरिक एको सिस्टम्स की अपनी समझ का पुनर मूल्यांकन करने के लिए मजबूर किया ये विशाल काय जीव किसका शिकार करता था किन परयावरणिय कारकों ने इसे इतना बड़ा होने दिया इस खोज ने सवालों का खजाना खोल दिया था हर जवाब लाखों साल पहले प्रिथवी पर जीवन की हमारी समझ को गहरा करने का वादा करता था वासू की इंडिकस की खोज ने अनिवारे रूप से आकार में अपने निकटतम प्रतिदवन्धवी टिटानो बोवा से तुलना की दोनों अपने समय के शीर शिकारी थे जो लाखों वर्षों और महाद्वीपों से अलग थे फिर भी अपने विस्मयकारी पैमाने से एक जुट थे पेलियोसीन दक्षिन अमेरिका के दलदलों से आने वाला टीटन ओबोवा दशकों तक सबसे बड़े साप के सिंगहासन पर विराज मान रहा लेकिन वासुकी इंडिकस ने अपने और भी विशाल अनुपात के साथ इस खिताब को हत्या लिया दोनों टाइटन हालांकि समय से अलग हो गए थे अब जनता की कलपना में सर्वोच्छता के लिए एक मूख लड़ाई में शामिल हो गए थे गुजरात में खोज से बहुत पहले से ही वासुकी नाम भारतिय संस्कृती में गूंज रहा था हिंदू पौरानिक कथाओं में वासुकी एक शक्तिशाली नाग देरता है जिन्हें अक्सर भगवान शिव के गले में लिपटे हुए दर्शाया जाता है आध्यात्मिक माननेताओं के साथ जुड़े नागों के प्रति इस प्राचीन श्रद्धा ने वासुकी इंडिकस की खोज में साजिश की एक और परत जोड़ दी ये ऐसा था जैसे थार रेगिस्तान के बीचों बीच मिथक और वास्तविक्ता का मिलन हुआ हो